अस्सलामुलेकुम सेकिंड क्लास, बिस्मिल्लाहिर रख्मान रहीम, हम मैट्स काउंट जोन का पार्ट वन का रहे हैं नमबर्स, जिसमें हम पहले नाइन पेजिस बुक के उपर सॉल्फ कर चुके हैं, आज हम पेज 10 करेंगे, अगें वही है हंडर्ड टैन्स एंड वन्स, ज लिखें, then draw beads on the abacus, फिर abacus के अंदर beads ड्रा करें, यह A वाला पार्ट पहले से सॉल्फ किया गया है, आपकी एसानी के लिए, तो फिर्स्ट नमबर हमारे पास क्या था, 113, तो हमारे पास 113 में हमारे पास 100 कितने हैं, 1, 10 कितने हैं, 1, और 1 कितने हैं, 3, तो फिर्स्ट मे जैसे column में लिखा गया है, इस block के अंदर, इसी तरह से हम लीचे भी लिखेंगे, तो लिखा गया है, 100, 1, 10, और 3 ones, तो H का मतलब है 100, T का मतलब है 10, और O का मतलब है ones, तो इसी तरह से हमारे पास ones कितने थे, 3, तो ones के अंदर 3 beads बनाए, 10 कितने हैं, 1, तो 1 के अंदर 1 bead बन आया, 10's के अंदर, इसी तरह से 100's हमारे पास 1 है, तो 100 के नीचे हम 1 bead बनाएंगे, next अब हमारे पास B part है, इसमें हमारे पास क्या नंबर है, 8, 100 and 41, तो हमारे पास 100 कितने हैं, 8, 8, 100, तो 10 कितने हैं, 4, तो हम लिखेंगे इसी तरह से 4, 10, ones कितने हैं, 1, इसी तरह से अब हम ones, tens and hundreds में beads बनाएंगे, हमारे पास ones कितने हैं, 1, तो 1 के नीचे हम 1 bead बनाएंगे, next, tens हमारे पास कितने हैं, 4, तो tens के अंदर हम 4 beads बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, hundreds कितने हैं, 8, तो हम 100 वाले column में 8 beads बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, next है C part, C part में हमारे पास नंबर है, 593, 100 कितने हैं, 5, तो लिखेंगे 500, तो 10 कितने हैं, 9, 10, ones कितने हैं, हमारे पास, 3, तो अब ये हमारे पास है, ones, tens, और hundreds, तो इनके अंदर हम beads बनाएंगे, हमारे पास ones कितने हैं, 3, तो ones के नीचे हम 3 beads बनाएंगे, 1, 2, 3, tens कितने हैं, 9, तो 10 के नीचे हम 9 beads बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100 हमारे पास कितने हैं, 5, तो 100 के नीचे हम 5 beads बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, D part में हमारे पास क्या नंबर है, 620, 610 हमारे पास कितने हैं, 2, 10, ones हमारे पास क्या है, 0, ones, इसे तरह ones हमारे पास 0 है, तो हम इसके नीचे कोई beads बनाएंगे, 10s हमारे पास 2 है, तो 10 वाली line में हम 2 beads बनाएंगे, 1, 2, 100s हमारे पास कितने हैं, 6, तो 100 की line में हम 6 beads बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6 इपार्ट है हमारे पास इपार्ट में क्या नंबर है? 4, 100 and 19 100 कितने है? 4 4, 100 10 कितने है? 1, 10 1's कितने है हमारे पास? 9 9, 1's इसी तरह हम अब आकस में पीड्ट बनाएंगे 1's में हमारे पास कितने है? 9 तो हम 9 बीड्ट बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 Next 10 हमारे पास कितने है? 1 10 के इंदर हम 1 बीड बनाएंगे 100 हमारे पास कितने है? 400 तो hundreds वाली line में हम 4 beads बनाएंगे 1, 2, 3, 4 F part में हमारे पास क्या number है? 700 and 58 100 कितने है? 700 10 कितने है? 5 Ones कितने है हमारे पास? 8 8 Ones लिखेंगे इसी तरह अब आकस में हम beads बनाएंगे 1 में हमारे पास कितने है? 8 तो Ones के अंदर हम 8 beads बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 10 अब हमारे पास कितने है? 5, 10 तो हम 10 वाली line में 5 beads बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 Next हमारे पास 100 तो hundreds हमारे पास कितने है? 7 तो hundreds में हम 7 beards बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Next है G part इसमें हमारे पास number है 302 Hundreds हमारे पास कितने है? 3 Tens कितने है? 0 और 2 कितने है? हमारे पास ones कितने है? 2 हमारे पास 2 ones है इसी तरह से ones, tens और hundreds में हम beards बनाएंगे ones हमारे पास कितने है? 2 तो हम 2 beards बनाएंगे 1 और 2 Tens हमारे पास कितने है? 0 है तो tens के नीचे हम कोई भी beards नहीं बनाएंगे 100 हमारे पास कितने हैं? 3 तो 100 में हम 3 beads बनाएंगे 1, 2, 3 I hope आपको page number 10 की इच्छी तरह से समझ आ गई है आपने इसी तरह lead pencil के साथ book के उपर ही इस page को solve करना है Allah Hafiz, Assalamualaikum